हाँ जी, तो chemistry का आज का क्वेश्चन है मोल कॉन्सेप्ट पे, और मोल कॉन्सेप्ट में भी लिमिटिंग रिएजेंट का आपके सामने क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है सर हेबर प्रोसेस में हमने नाइट्रोजन लिया हुआ है 20 ग्राम, हाइड्रोजन लिया हुआ है 5 ग्राम, और आपको यहाँ पे अमोनिया बनाना है। और क्वेश्चन में आपको बताना है कि सर यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट क्या होगा और जो अमोनिया बन रहा है वो कितना मोल बनेगा। अब इस क्वेश्चन में आपको देख के लग रहा होगा कि सर 20 ग्राम 5 ग्राम दिया हुआ है तो सबसे बेहतर है कि हम पहले इनके मोल्स निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये बात करता हूं, यदि मैं बात करता हूं यहाँ पे नाइट्रोजन की, ठीक है, तो नाइट्रोजन के जो मोल निकलेंगे वो कितने निकलेंगे, तो आप बोलेंगे सर जितना लिया हुआ है 20 ग्राम लिया हुआ है इसके मोलर मास से डिवाइड कर देते हैं। अच्छा, हाइड्रोजन के यदि मुझे मोल निकालने हैं तो आप कैसे करेंगे, आप बोलेंगे सर जितना लिया हुआ है 5 लिया हुआ है 5 ग्राम है ना, इसके मोलर मास से डिवाइड कर दो, कर दिया सब। अच्छा जी, अब आप लिमिटिंग रिएजेंट कैसे फाइंड करते हैं तो आपको तरीका पता होना चाहिए। सर लिमिटिंग रिएजेंट जब भी मैं निकाल रहा हूं तो मैं क्या करूंगा, मैं मोल और स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट का रेशियो ले लूंगा, ठीक है। यदि आप देखते हैं यहाँ पे स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट का रेशियो वो कितना है, वन रेशियो थ्री है। यदि आप नाइट्रोजन के लिए, यदि आप नाइट्रोजन के लिए मोल और स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट का रेशियो निकालेंगे तो वो कितना आएगा, आप बोलेंगे sir it will be twenty upon twenty eight, ठीक है। और यदि आप हाइड्रोजन के लिए निकालते हैं तो ये कितना आएगा बेटा, मोल और स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट का रेशियो, आप बोलेंगे sir it will be five by two into three, है ना। फाइव बाई टू तो इसका मोल हो गया, स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना दिया हुआ है, 3 दिया हुआ है, यानी कि ये कितना हो जाएगा, it will be five by six, ठीक है। अच्छा, आपको यहाँ पे देख के पता लग रहा होगा कि सर यदि मैं देखूं दोनों में कंपेयर करता हूं, है ना, जैसे ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी एट और फाइव बाई सिक्स, तो दोनों में से जो मिनिमम है वही क्या होगा, एल आर होगा, है ना। यदि आप इसको सोल्व करते हो तो ये कितना आता है 0.74 के आसपास और ये 0.8 के आसपास, यानी कम तो यहाँ पे ये है, यानी कि जो नाइट्रोजन है वो क्या बन चुका है, ये सर एल आर बन चुका है। यानी कि जिस जिस ऑप्शन में हाइड्रोजन दिया हुआ है उस ऑप्शन को वैसे ही खत्म कर दो, यानी कि ए और बी तो आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। अब यहाँ पे यूनिटरी मेथड लगाना है आपको अमोनिया के मोल्स निकालने के लिए। आप मुझे बताएंगे बच्चों, जब एक मोल नाइट्रोजन यूज कर रहे हो तो अमोनिया कितना बन रहा है, तो आप बोलेंगे सर 2 मोल बन रहा है, यानी कि एक मोल से कितना बन रहा है, 2 बन रहा है। जबकि नाइट्रोजन के मोल है कितने, तो आप बोलेंगे सर twenty upon twenty eight mole है, कितने हैं, ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी एट मोल है। तो ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी एट से कितना बनेगा सर, एक से बन रहा है 2, तो इससे भी डबल ही बनेगा, यानी कि sir twenty upon twenty eight multiply with two, और ये कितना आ जाएगा 1.42 मोल। इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तो लिमिटिंग रिएजेंट क्या होगा, आप बोलेंगे नाइट्रोजन होगा, और अमोनिया के कितने मोल बनेंगे, 1.42 मोल यहाँ पे बन जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी करके आप आगे बढ़ जाएंगे।